कुछ ही दिनों में भारत सरकार 2023 की बजट पेश कर देगी और इस बजट से बिहार के लोग काफ़ी ज़्यादा उम्मीद लगाए बैठे हैं। बिहार वालों को micro, small and medium enterprises यानी कि MSME सेक्टर के लिए एक विशेष पैकेज की उम्मीद है और केंद्र से पैकेज की मांग भी की गई है। जानकारों की माने तो बिहार की बेरोजगारी को दूर केवल MSME के माध्यम से ही किया जा सकता है। इस वजह से राज्य केंद्र से बिहार MSME के लिए एक विशेष बजट की मांग कर रही है। इस वीडियो में हम सब कुछ आपको बताएंगे कि नए सत्र के बजट में बिहार वालों को क्या कुछ प्रावधान दिया गया है और नए बजट से बिहार वालों को क्या कुछ फ़ायदा होगा। सब कुछ इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताएंगे। उससे पहले नमस्कार, मैं नेहा चौधरी, कैमरा पर्सन विशाल के साथ, और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। देश का आम बजट एक फरवरी को पेश किया जाएगा और इस बजट से बिहार वालों को काफ़ी कुछ उम्मीद है। जानकारी के मुताबिक इस साल यानी कि 2023 सत्र के बजट में बिहार के औद्योगिकरण को लेकर काफ़ी कुछ प्रावधान दिया जा सकता है, जिसके लिए केंद्र की तरफ से एक विशेष पैकेज दिया जाएगा, जिससे बिहार की बेरोजगारी दूर की जा सकेगी और हर क्षेत्र में बिहार विकास कर पाएगा। इसके साथ साथ पर्यटन विकास के लिए भी राज्य की काफ़ी सारी अपेक्षाएं हैं। राज्य सरकार केंद्र सरकार से MSME सेक्टर के लिए एक विशेष पैकेज चाहती है, जिससे बिहार में टेक्सटाइल और फूड प्रोसेसिंग से जुड़े कारखाने खोले जा सके और बिहार वालों को रोजगार का मौका भी मिल पाए। इसके साथ साथ बिहार में काफ़ी सारे प्राचीन धरोहर है और इसी वजह से राज्य सरकार केंद्र सरकार से पर्यटन क्षेत्र में भी पैकेज की उम्मीद कर रही है। पर्यटन विभाग की माने तो बिहार ऐतिहासिक और सांस्कृतिक रूप से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण राज्य रहा है। इसके साथ साथ हर साल देश विदेश के काफ़ी सारे लोग बिहार आते हैं। इसी वजह से राज्य सरकार केंद्र से एक विशेष पैकेज की मांग कर रही है, जिससे पर्यटन क्षेत्र का विकास हो पाए और बाकी के क्षेत्र में भी लोगों को नए रोजगार के अवसर मिले। बिहार में देखा जाए तो ग्रामीण इलाकों के उत्पादों की मांग धीरे धीरे करके घटती जा रही है, जिससे ग्रामीण इलाकों में काफ़ी ज़्यादा आर्थिक समस्या का सामना करना पड़ सकता है। इस वजह से बिहार सरकार मनरेगा के साथ साथ कई सारे अन्य ग्रामीण योजनाओं में पूंजीगत निवेश को लेकर बढ़ावा चाहती है, जिससे ग्रामीण लोगों के पास सरकार के पैसे पहुंच पाए। नए बजट को लेकर बिहार के महिलाओं से खास बातचीत की गई तो उन्होंने बताया कि महंगाई इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि किचन के सामान खरीदने में काफ़ी ज़्यादा पैसे लग जाते हैं। सरसों तेल और प्याज की कीमत आसमान छू रही है। इसके साथ साथ एलपीजी के दाम भी काफ़ी बढ़ गए हैं। इस वजह से सरकार को इस साल के बजट में खास तौर पर किचन के सामान पर विशेष ध्यान देना चाहिए। इसके साथ साथ महिलाओं की मांग है कि नए बजट में महिलाओं के सशक्तिकरण को लेकर भी एक विशेष प्रावधान देना चाहिए, जहां पर महिलाओं को विशेष अधिकार मिल सके। आपको बता दें कि 2023 के बजट सत्र 31 जनवरी से शुरू हो जाएगा। ये दो चरणों में 6 अप्रैल तक चलेगा।
इसमें एक महीने का अवकाश भी दिया जाएगा और उसके बाद दूसरे सत्र का दूसरा चरण 12 मार्च से शुरू होगा, जो कि 6 अप्रैल तक चलता रहेगा। 31 जनवरी को बजट सत्र की शुरुआत में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू संबोधित करेंगी। इसके साथ साथ 2022-23 का वार्षिक आर्थिक सर्वेक्षण भी 31 जनवरी को ही पेश किया जाएगा। उसके अगले दिन यानी कि 1 फरवरी को वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन आम बजट पेश करेंगी। हालांकि इससे पहले 30 जनवरी को भी सरकार सभी दलों के साथ एक आम बैठक बुलाई है, जहां पर विपक्षी दलों के साथ बैठकर सरकार एक आम राय बनाने की कोशिश करेगी, क्योंकि नए सत्र में बजट को लेकर विपक्षी दल काफ़ी ज़्यादा हमलावर हो सकते हैं। इस वजह से सरकार 30 जनवरी को सभी दलों की बैठक बुलाकर एक आम राय बना रही है, ताकि जब बजट पेश किया जा रहा हो तब सेशन को बिना किसी शोर शराबे के अच्छे तरीके से चलाया जा सके। बाकी आप इस बारे में क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। आगे की तमाम खबरों के लिए जनता जंक्शन देखते रहिए। धन्यवाद।